लीजे जाने एक बेहपीन बूटी के बारे में जिसे आप अपने सामने देख रहे हैं तस्वीर आपको दीज रही है और इसको कहते हैं उर्दू में आख, आकून, मदार, अरबी में अशर, पार्टी में खर्क, जहरे नाख, तेलगू में मंदरा, संस्कृत में मंदार, गुजराती में आकूरू, बंगाली में आकंडा, अंग्रेजी में किलोट्री पस, और इसको कई दूसरी गवानों में अलग-अलग नामों से इसे पुपाला जाता है, और ये आख का पोदा, यानि अकवे का पोदा कहलाता है, और इसकी तीन किसमें हुआ करती है, एक निश्व गसतक बलंदों पता है, अगर ये शाख दर शाख खो कर भी फैलता है, लेकिन जाद पर जड़ी से शाख है, इदर उदर फैल जाती है, आख के जिस हिस्से को तोड़ा जाता है, जाए, तो सफेद गलीज दूढ तपकना शुरू हो जाता है, अत्राफ में जड़ दूढ निकलता है जादे दूढ निकलता है रूर पत्ते बरगत के पत्तों के मुशारा लेकि्न सबस नहीं होते व्लकर सबसे हैं। पत्तोर शाखों पर सफेदी रवा लगा हुआ होता है। फूल कटोरी नुमा गुच्चों में लगते हैं जो बाहर से सफेद और अंदर से बनफशी सुखी माईल होते हैं। फूल के एन दर्मियान एक लोंग के सर के मानिंद एक शाख होती है। इसको क्रिमफिल मदार। आख का डोड़ा इसकी शकल अमूमन लंबूतरी और दर्मियान में खमखाई होती है। इसको कोने पर जब भड़ता है तो इसके अंदर से संभल की रूई के मानिंद रूई निकलती है। जो निहायत नर्व मुलाहम और चिकनी होती है। तोखम चिप्ते स्याई माहिल वजन में हलके हजम में दाल हरत की बनाबर होते हैं। और आख के दरखतों पर एक किसम की रखतों मुंजमिद होती है। इसको समख अशर आख का गौंग और शकर अशर आख की शकर मतला अकवुल की खांड और अकवुल का गौंग पैते हैं। मुकाम पैदाईश पाकिस्तान, हिंदुस्तान, जजिरा लंका, अफगानिस्तान, इरान और अफरीका हैं। आख की तीन किसमें हैं। ये तीन किसम का होता है कहुआ। जिसकी मायत उपर बयान हो चुकी है। उसी का खिर फिर मक्सूद है। फिर कर रहा हूँ। फूल मुतालिक अर्प होता है हिसका द्रफ पहली से पड़ा हुता है जिसे आप देख रहे हैं इस किसम का द्रफ ड़नों मस्पूला किस्मों से चूटा होता है और फूल पस्ती माइल सपैदी माइल होता है आग का तूँ की चोथे दर्जे में स्थमीर के साथ गर्म खुश्ट हैं और इसके पत्ते साथ हैं जड़े और पूल पीसे दर्जे में गर्म खुश्ट हैं दूद लाजे अकाड मुकरा नाफ बल्गम और मौकई मुसिल्म कभी और मौलिक और जाजिब सुम्ह हैवानात पर गताते हैं मुसक्किन अलम और महलिल और इनकापाद महमिर्जित को सुरुख कर देने वाला है मुस्ट है और मुस्ट है पोस्ट बेख यानि इसका छिलका मौतिल मुकवी और मुफरिच बल्गम मखशी मुकई मौरिक और मेदे और माह के लिए गुल मिसका पूल मुकवी मेदा मिकदार कलील में काते बल्गम और मुसकिन दर्द इस्तमाल दूद का अकाल और मुफरुख मुफरा होने की वज़ा से दाद गंज और बवसीर पर और मस्तो पर इसको लगाते हैं इनको जल्द दूर कर देता है खफीरllä पर लगाने से तिला करने से वज़ाल मुफासल के लिए मुफिद है क्योंके मुनफिस आमलानगेज है यानि शाले डालता है और मुफासिल के फासिद मवाद को खारीज कर देता है अकात बल्गम मौकाई मसहिल और कवी होने के सब इसे अमराज बल्गमी खसूसी जीकुन नफस दमा खासी वज़ाल मुफासिल बल्गमी गठिया इस तस्का में समाल करा जाता है लाजे शडीद होने की वज़ा से मस्कत जिनीन है मौलिक बालो को उड़ाने वाला है बालो को उड़ाने वाला होने की वज़ा से बाज मुकाम पे दाग चम्रा रंगने वाले चम्रे के बालो को साफ करने के लिए इस्तमाल करते हैं ज्यादा मिकदार में इस्तवाल करने पर मेदे और आतों पर खराश पैदा कर देता है और मौतिश होने की वज़ा से हिलासों में मुस्तमिल है घिर्ड सांप और बिच्छों के काटे हुए मुकाम पर भी लगाते हैं जहर को जजब करके दूर करता है और तसकीन में सुकून क्वक्ष देता है पत्ते मुसकिन अलम हैं दर्द को दूर करते हैं महल्ल होने की वज़ासे वजावल मुफास्ल दीगडर वर्मों पर इसको सूझन पर लगाया जाता बांगते हैं और इनको नीम गर्म करके हाथ से मलकर और पानी से पानी निकालकर कान में टपकाने से दर् जो होता है खत्म हो जाता है इस पानी से काते होने की वज़ा से इसको रोगन कंजन के हमरा पका कर इस्तमाल करने से बहरे पन को भी फायदा मिलता है कान में डालने से खुश्क पत्तों का जाली अकाल मजविफ होने की वज़ए से कुरू साहिया खबीसा खबीस पैलने से वाले जखमों पर आहम लंगेस जर्दवा मुस्तमिल किया जाता है ये इनको मेल से पाक साफ करता है खराब गोस्त को दूर करने में नया गोस्त पैदा करता है और इनको जल्द खुश कर देता है मक्ते और मुन्फिस होने की बाइस पत्तों को मुनासिब अद्विया के हमरा खास्तर बनाकर दमा और खासी में इस्तमाल करते हैं नेज बगार खास्तर क्यूव भी खिलाते हैं कहला कर भी जीकुल नफस को फायदा देता है जब पेट साफ होता है तो साथ को फायदा हो जता है पोस्त बेख बढ़की च्छाल मौत दिल और काते होने की वज़ा से मफासिल गठिया आद्शक दरजा दोयम और इतदाई जुजाम में मुपीद है चूंकर ये काते मखसी और मुपी है लिहादा इसको भी हैज़े में इस्तमाल किया जाता है म नौरिक होने की वज़ा से मर्ज आद्शक पर बखूरन मुस्तमिल है गुल फूल मुकबी मेदा और काते बलगम होने की बाइस मेदे की अद्विया में शामिल करते हैं यानि मेदे के लिए जो दवाएं बनते हैं उसमें डालते हैं काते बलगम होने की वज़ा से जीवों नाव सुर्खाजी में इस्तमाल किया जाता है महलील और मसकिन होने के वज़ा से बाद अद्वियत के हमगा रोगन तेलों में भी इसको डाला जाता है जो मारिश करने से वजा और मुफासिल दर्द कमर वगयरा को फायदा बख्षता है नफा खास मुकवी मेजा नाफ हैजा म मिगदार खुराक शीड आक का दूर्द की मिगदार खुराक अगर से तबीन में तकड़ी में 2 माश्य है लेकिन एमुए लघ्यां ना नहीं दे म hice यान हती छिया वज़ेंगे इस अब्रद्द की रइंतितर से जादे ना धुस्ताल नफiğं box जारा खासा है एक ग्र्द्द पतो का सफूफ दो रटी से एक माशे तक जड़ कि छाल का सफूफ दो रटी से पांच रटी तक फूल एक रटी से तीन रटी तकề seven करना चाहिए जोशांदे में पत्ते या च्छाल को छे माशे तक इस्तमाल कर सकते हैं आख के द्रख को जलाकर ये तर्टीब खास इसका नमक निकाला जाता है जो के काते मनफिस होने की वज़ा से जीकुन नफस और दमा खांसी में इस्तमाल किया जाता है आख की रुई नारी के लिए बेहतरीन चीज़ है यानि महज़्जमा नारी के लिए बेहतरीन चीज़ है अलावाजी अगर जखम से खून बहता हो तो रुई के बांदे हुए खून पर आख का गौंद या शकर मदार काम्याब बैठती इसको मुलेयन रुस्तवा और मुलेयन आलाते तनफस बेहन किया जाता है निकदार फुराच एक मार्शा है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें चैनल को सब्स्क्राइब करें फिर मुलाकात होगी किसी और अच्छी वीडियो के साथ आद आओ